नमस्कार दोस्तों आज हम बनाएंगे एक शोकेट स्विच और एक होल्डर एक स्विच तो हम चाहते हैं कि हमने यह होल्डर है तो हमने यहीं से बंद हो जाए और यह शोकेट है तो इसको हम यहीं से बंद करना तो यह है दोस्तों सीधा यह आप देख रहे हैं यह अब हमने सीधा कर दिया तो इसके लिए आपने क् कभी भी जब बोड आप बनाते हैं आज आप सीख रहे हैं कि हम एक शोकेट और एक स्विच और एक होल्डर एक स्विच कैसे बनाते हैं इसको और कैसे इसकी हम वाइरिंग करते हैं सभी ने ध्यान से देखना है इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको बताओं कि पहले तो आपने ये market से purchase करने है soak it है. ये switch है. ये switch है. ये holder है. इसके बाद हमने इसको net होते हैं इसको Pichze. पिछे वाली बिडियो मैंने बताया है कि कैसे इसको हम रगाते हैं. तो इसको हमने क्या करना है wiring करनी है. बार इरिंग कैसे करते हैं. तो सबीने ध्यान से दिखने तो यह पहले हम पावर पास के लिए देते हैं इसे क्या आता है होल्डर बंद होता है उन अफ का तो इसका हम नहीं यहां दे दिया यह इससे उन अफ होगा जब भी आपने वाइरिंग करनी है तो देखना है कि वो टाइट करके यह नहीं कि लूज करके डिल आप छोड़ दोगे तो बोड़ आपका जल सकता है कि तार आपकी केमी टच हो सकती है इसके बाद इसके बाद हम क्या करेंगे एक तो तार लगा रहे हम नूटल के लिए और एक नूटल हम बोड़ के लिए तो आप देख सकते हैं हम दोनों को टच करेंगे आपस में ऐसे इकटा करके उसके बाद हमने इसमें लगा दिया इसके बाद अपने इसको टैट करना है तो यह सीधा है इसको आगे कर देबें यह हमारी में स्विच में लगा गी तार और यह जो दूसरी तार आपकी कहा लगा गीए दूसरी तार को अपने यहां लगाना है इसमें तो यह आपने देखा कि यह हमारी न्यूटल लगी है और इसको हमने यहां लगा दिया इसके बाद अब हम में फेस कहां लगाएंगा में फेस का ध्यान रखने ता भी नहीं में फेस हम इसमें दे रहे हैं और गस कर ना कि लूज यह नहीं लूज हो कर आपके खुल कर कहीं और टच हो यह इसके बाद आपने दोस्तों यह ध्यान रखने यह आपको छोड़ेंगा ज़िए यह पावर क्रोस करने के यह आपका ऑन-उ理 के लिए हैं यह आपका यह उन-अफ के लिए जुआ सकता है और कि वद्दर खिए जचिए जब । तब खिए जहाँ जजैंगा दोगल ऑगली जब मुद्दर जब कारी हिसी कि पास्थ भी कि मुद्थर जड़ जथाया से पास्थ झास्थ कि अब तो दोस्तों आपने एक छीज का ध्यान रखना है यह हमारा होल्डर है यह हमारा न्यूटल है यह हमारा बोर्ड में लगी है और यह में फेस है यह बोर्ड में लगी है तो ये भी हमारा इसका साव के लिए होता है ये जो है इस शोकेट से ये ओफ हो जाएगा इसको ओपर को दबाओगे तो और इससे यह हो जाएगा तो हाँ और सबी ने ध्यान रखने की तार ऊपर से न जाए यह साइड से लेना मेशा साइड से लेते हो तो आपका जो बोड सेफ रहता है नहीं तो बोड जल जाएगा इसकी पावर पास वोगपर की अपने तार लेनी है नहीं तो उसी तार को अपिकठा करके समय तक पहुंचा सकते हैं और इसको फिर अपने टाइट कर देना है तो अब हमारा बोड जो है वाइरिंग हो गई है और इन दोनों तारों को यह जो है इसको हमने बोड में लगाना है उसके बाद देखोगे कि आपका जो होल्डर है बिलकुल ओके चल जाएगा तो अब हम इसको बोड में लगाते हैं कि अब अब कि अब हम इसको बोड में लगाते हैं कि अब हम लगा बूदे करता तेम कि अब बोड में लगानी करते हैं कि अब हम जब शो है तो जब यहां है रगा तो में जब हैं अब हमने इसको बोड में लगा दिया है और अब हम इसमें यह लगाते हैं अब यहां से हम ओन करते हैं तो दोस्तों यह देखा कि हमारा जो बल्लब है जल गया है और तो यह जल गया है और यह हमने यहा लगा रखा है तो इस कारत है कि जो हमने वायरींग की है वो बिल्कुल ओक है और बिल्कुल ठीक है तो दोस्तों जोगों को ना पता चले कि कैसे हुआ क्या है क्या नहीं तो वो लोग मेरे इसमें मैं आपको साथ मैं फोटो भी मैंने फ़स्ट में वीडियो के आगे में फोटो लगा हूँ आप उस फोटो को देखकर भी चेक कर सकते हैं कि हमारी वारिंग ठीक है यह गलत है तो दोस्तो होल्डर है अब तो बल्लब मेरे पास दूसरा नहीं है तो म तो यह मारा ओन ओफ हो गया है तो दोस्तो इसके बाद हमने इसमें यह लगाना है यह तो आप इसी तरीके से लगा सकते हैं और इसको आपने बंद करना है प्रॉपरली तरीके से दोस्तो यह वीडियो मैं आपके लिए इसलिए बना रहा हूँ कि मैंने जो इससे पहले तो मुझे कुछ लोगों ने कहा कि आप ऐसी वीडियो बनाओ जिसमें आप चेक करके बताओ कि यह चलते हैं नहीं तो मैं कुछ कहते थे कि हमारे जो है बोर्ड जल गए तो दोस्तों बोर्ड इसलिए जला क्योंकि आप लोगों ने सही तरीके से नहीं बनाया अगर आप मेरी लेंगोज नहीं समझा रही वाशा नहीं समझा रही तो आप उसका क्नेक्टिविटी देख सकते हैं किनेक्ट कैसे किया है वारिंग कैसे किया है तो आप उसकी कनेक्शन चेक करें प्रोपरली और फोटो मैं जो मैं इस वीडियो के उपर लगा हूँ उस फोटो से आप प्र पिस्क्राइब करें जय हिंद जय भारत